अधिकतर ये माना जाता है पेशेंट्स ये सोचकर कि बहुत महंगा इलाज है और घर पर ही मन महसूस के रह जाते हैं और कंसल्टेंट तक फर्टिलिटी एक्सपर्ट के पास पहुंच ही नहीं पाते, ये सोचते हुए कि ये महंगा इलाज है और हम अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे। लेकिन अब स्थिति डिफरेंट है। अब भारत में low cost में भी आईवीएफ हो सकता है और संभव है। अगर हम देखें तो आईवीएफ के खर्चे को हम दो भाग में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो हॉस्पिटल की फ़ीस, प्रोसीजर चार्जेस जो करते हैं, ओवम पिकअप है, ट्रांसफ़र्स हैं, वो एक खर्चा वो होता है और एक इंजेक्शंस का खर्चा होता है। तो ओवर the years जब पहले आईवीएफ की शुरुआत हुई थी तो डेफिनेटली ये खर्चा दो से तीन लाख रुपए के बीच में बैठता था एक सिंगल साइकिल। लेकिन जैसे जैसे समय के साथ चीज़ें एडवांस हुई और अवेलेबिलिटी बढ़ी है तो बहुत सारे ऐसे हार्मोन के इंजेक्शंस हैं जो हम उनका इस्तेमाल करके हम low cost में भी आईवीएफ को संभव करा सकते हैं। रही डिस्पोजेबल्स और मीडिया की बात, तो वो भी अवेलेबिलिटी बढ़ी है और बहुत सारी कंपनीज़ हैं जो कि कम कॉस्ट में भी ये अवेलेबल कराते हैं, तो हम एक low cost आईवीएफ के लिए हम कोशिश की जा सकती है। और आज स्थिति ये है कि हम low cost आईवीएफ कर सकते हैं जिसमें कि हम बहुत सारे इंजेक्शन्स अवेलेबल हैं जिनकी की कॉस्ट कम है, उनकी मदद से हम अंडोत्सर्ग करा सकते हैं। मीडिया और डिस्पोजेबल्स में भी बहुत सारी ऑप्शंस अवेलेबल हैं जो कम खर्चे में भी उनका इस्तेमाल करके अच्छी गुणवत्ता के भ्रूण बनाए जा सकते हैं। आईवीएफ का खर्चा दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला जो है खर्चा वह हॉस्पिटल की फ़ीस और प्रोसीजर चार्जेस रहते हैं और दूसरा खर्चा जो है वो इंजेक्शन्स का होता है। तो इंजेक्शन्स में भी बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं और अगर हम कम खर्चे वाले इंजेक्शन जो कि इतने महंगे नहीं हों और अच्छी गुणवत्ता के भ्रूण बना सकें, अगर उनका इस्तेमाल करें तो डेफिनेटली ये संभव है। दूसरा, आजकल हम मिनिमल स्टिमुलेशन को यूज़ करते हैं जिसमें कि जो भी कोई पेशेंट है उसमें हम कम से कम एग के अंदर अच्छे से अच्छे भ्रूण बनाएं और उनको सिंगल एक ब्लास्टोसिस्ट ट्रांसफ़र कर पाएँ, ताकि पेशेंट को भी ट्विन pregnancy या ट्रिपलेट pregnancy से की प्रॉब्लम से नहीं गुजरना पड़े, सिंगल pregnancy हो और अच्छे भ्रूण डेवलप हो पाएँ, तो उसमें मिनिमल स्टिमुलेशन का सहारा लिया जाता है। मिनिमल स्टिमुलेशन में बहुत कम इंजेक्शंस में, यानी कि नॉर्मल आईवीएफ में जो इंजेक्शंस लगते हैं उसके वन थर्ड इंजेक्शंस में और साथ के साथ दवा की मदद से हम एग बना सकते हैं और जो हमें रिक्वायर्ड है एक सिंगल एम्ब्रियो बनाने के लिए, तो उसमें बहुत कम इंजेक्शंस की मदद से भी ये काम किया जा सकता है। अगर हम ये इस प्रोटोकॉल को यूज़ करते हैं तो आईवीएफ का खर्चा काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है।